Bharat Pakistan के T20 महामुकाबले में पहली बार भारत को पाकिस्तान ने हराया है। टॉस हारकर पहले बैटिंग करते हुए भारत ने 151 रनों का स्कोर बनाया। वहीं भारत की हार से दर्शकों के चेहरे उतर गए, लेकिन फिर भी लोगों ने कहा है कि हम टीम इंडिया को सपोर्ट करेंगे। वैसे हार जीत तो हर मुकाबले में चलती रहती है, महत्व पड़ता है तो इस बात से कि प्रदर्शन कैसा रहा। हालांकि प्रदर्शन दोनों ही टीमों का बेहतरीन रहा। आपको बता दें कि पाकिस्तान के खिलाफ वर्ल्ड कप में मिली पहली हार के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस में टीम इंडिया के कैप्टन Virat Kohli पाकिस्तानी पत्रकार पर भड़क गए। दरअसल इस पाकिस्तानी पत्रकार ने भारतीय कप्तान Virat Kohli से ishan kishan और rohit sharma को लेकर सवाल किया और इसी सवाल पर कोहली को गुस्सा आ गया। आपको बता दें कि पाकिस्तान की जीत के बाद पत्रकार मानो सवाल की बारिश ही करने लगे हों। पत्रकार ने काफी सवाल किए, हम आपको एक एक करके बताते हैं कि प्रेस कॉन्फ्रेंस में क्या क्या बात हुई। पत्रकार ने Virat Kohli से सवाल किया कि क्या अगले मैच में rohit sharma की जगह ishan kishan खेलेंगे। इसके जवाब में कोहली ने सरकास्टिक स्माइल देते हुए कहा कि क्या आप सच में चाहते हैं कि मैं rohit sharma को T20 team से बाहर कर दूं? यदि आप कुछ कंट्रोवर्सी चाहते हैं तो आप मुझे बता सकते हैं, मैं उसी के अनुसार इसका उत्तर दूंगा। इसके बाद पत्रकार ने पूछा कि क्या पाकिस्तान ने आज हर मामले में ज्यादा बेहतर खेल दिखाया। पत्रकार के इस सवाल का जवाब देते हुए कोहली ने कहा कि हमारी टीम हर टीम का सम्मान करती है, इसमें कोई शक नहीं है कि पाकिस्तान ने आज हमसे बेहतर खेला है। कोई भी टीम 10 विकेट से ऐसे ही नहीं जीत जाती है, उनको श्रेय देना जरूरी है। वहीं सवालों का सिलसिला यही नहीं थमा। पत्रकार ने आगे कहा कि क्या परिस्थितियों का बदलना और पहले 2 विकेट को जल्दी खो देना टीम को महंगा पड़ा, जिस पर जवाब आया कि पाकिस्तान की बल्लेबाजी के दौरान ओस गिरनी शुरू हो गई, इस कारण उन्हें काफी ज्यादा फायदा मिला। हम अगर 20-25 रन और ज्यादा बना देते तो शायद हम मैच में और मजबूती से खड़े होते। पाकिस्तान के गेंदबाजों ने अच्छी गेंदबाजी की और उन्होंने ऐसा नहीं होने दिया। टॉस भी मैच में अहम भूमिका निभाता है, हम टॉस भी हारे। पाकिस्तान की टीम ने हमें हर क्षेत्र में पीछे किया है। वैसे ये सवाल यूं ही नहीं हुए, इन सवालों के पीछे भी कुछ राजनीति है। जी हाँ, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि वर्ल्ड कप से पहले खेले गए वार्म अप मैच और आईपीएल के आखिरी मैचों में ishan kishan ने धमाल मचाया था। तो घुमा फिराकर ऐसे सवाल पूछना पाकिस्तान की लिस्ट में तो था ही। भारत पाकिस्तान के मैच से जुड़ी इस पूरी रिपोर्ट पर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और देखते रहें Hcn News.